Hello everyone, welcome to Vivekananda Agriculture Academy. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CUET 2023 के रिजल्ट के बारे में, कब तक रिजल्ट डिक्लेयर होगा, इसके पहले के कुछ प्रोसेस होते हैं वो क्या होते हैं, जैसे कि आपकी आंसर की, फाइनल आंसर की कब तक अपलोड होगी, इस विषय पर आज जो है इस वीडियो में बात करते हैं। बात करें हम लोग एग्जाम डेट 2023 के बारे में, तो आपके जो एग्जाम जो चले हैं, जो हम लोगों ने रिपोर्टिंग किया है वो 21 मई से लेकर के और बराबर एग्जाम जो हुए हैं और PCM, PCB, ACB वालों के वो 2 जून तक, किसी किसी विद्यार्थी 1 जून तक था, चल तो अभी भी रहे हैं, हालांकि यहाँ पर 2 से लेकर के 8 जून में भी हैं। कुछ विद्यार्थी और बचे हुए हैं जिनके इसके बाद में भी कुछ डेट हैं, ऐसी विद्यार्थी मुझे एडमिट कार्ड भेजे हैं। तो यानी मैं अगर बात करूं आपके आंसर की के बारे में, तो आंसर की कब तक आपकी रिलीज होगी, सवाल ये है हमारा कि आंसर की हमारी कब तक आएगी। एग्जाम जब तक पूरे टोटल ख़त्म नहीं हो जाते हैं, कुछ लोग बोलेंगे कि 21 मई वाले की आंसर की आने वाली है, दो बीस बाईस मई की आंसर की आने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब फालतू बेवकूफ़ बनाने के तरीके हैं। तो ध्यान रखिएगा, जब तक पूरे एग्जाम ख़त्म नहीं हो जाते हैं, ठीक, तब तक आपकी आंसर की नहीं आती है। मैं समझता हूँ कि आंसर की कम से कम आने में 10 दिन लगते हैं। अगर मैं समझता हूँ यहाँ से आप देखेंगे तब भी आप मान लीजिए कम से कम 20 जून के आसपास आपकी, कितना भी एनटीए फास्ट काम करेगी तब भी आपका 20 जून तक आपकी आंसर की यहाँ पर जो है वो, वो रिलीज हो सकती है। आंसर की आने के बाद क्या प्रोसेस होता है, क्वेश्चन जो आता है उसके आंसर की के अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं कि हमारे कितने क्वेश्चन सही हैं, कितने क्वेश्चन गलत हैं। अगर स्टूडेंट्स को लगता है हमारा क्वेश्चन गलत किया गया तो वो लोग क्या करते हैं, एक क्वेश्चन का शायद 200 रुपये लेते हैं, एक क्वेश्चन का 200 रुपये, और हम लोग जहाँ से क्वेश्चन NCERT पर जो बेस्ट क्वेश्चन होते हैं हम लोग उसको स्कैन करके मोबाइल से वहाँ उनको भेजते हैं, देखिए सर हमारा क्वेश्चन सही किया है, सही हुआ है, आपने गलत किया, तो आपको उसका मार्क्स मिलता है। अगर क्वेश्चन गलत है तो उसका मार्क्स आपको नहीं मिलेगा, ठीक। और ये प्रोसेस चलता है यानी 2 से 3 दिन तक। इसके बाद आंसर की आने के बाद कम से कम नहीं तो 2 से 3 दिन और लग जाता है आंसर की आने में, फाइनल आंसर की, फाइनल आंसर की आने में 2-3 दिन का वक्त और लग। ये प्रोसेस मान लो 20 से आ गई मान लो, ठीक है, तो 2 दिन और इसमें लग जाएंगे आपके क्वेश्चन अपलोड होने में। तो इसके बाद 2 दिन बाद तुरंत आ जाती है आपकी फाइनल आंसर की। फाइनल आंसर की जैसे ही आती है 2 से 3 दिन का वक्त और लगता है आपके रिजल्ट आने में, 2 से 3 दिन ये मान लीजिएगा आपका रिजल्ट डिक्लेयर होने में 2 से 3 दिन का वक्त लगता है, जिसमें आपका रिजल्ट फाइनली आ जाता है। हालांकि वैसे अगर देखेंगे जनरली तो मैं समझता हूं कि आपका लास्ट वीक ऑफ जून कह सकते हो, लास्ट वीक ऑफ जून। यानी कि ये मानता हूं कि मैं 100% आपका रिजल्ट जो है वो 30 जून के पहले पहले तक आपका 100% आ जाएगा। ये इतना वक्त आपको, इतना वेट आपको करना पड़ेगा, ठीक। फिलहाल कई विद्यार्थी अपने स्टेट एग्जाम भी अभी दे रहे होंगे, बिहार को, झारखंड को, एमपी पेट एग्जाम हो, तो आप इसका रिजल्ट का चिंता ना करें। रिजल्ट जो आपने किया होगा वो तो 100% आना ही आना है, आना भी चाहिए, जो हमने किया उसका रिजल्ट तो मिलना जरूरी है। लेकिन इसके वेट, इसके चक्कर में कहीं फालतू वीडियो देख देख करके जो है अपना स्टेट एग्जाम ख़राब ना करें, अपनी पढ़ाई को व्यर्थ ना जाने दें, अपने तैयारी पर फोकस करते रहिएगा, ठीक है। तो आज की, आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। इसका मतलब आपके 30 जून के पहले पहले 100% रिजल्ट आ जाएगा, चूँकि एनटीए पहले सब कुछ फास्ट काम करने लगी है, ऐसा हमने देखा है। जैसे कि आप देखिए नीट के बारे में या फिर जेई के बारे में, हर किसी बारे में। और ये भी बता दूं आपको, जब भी आपकी आंसर की आएगी तो यहाँ पर आप डाउनलोड करेंगे स्कोर कार्ड, स्कोर कार्ड, और इस स्कोर कार्ड दिया है हर, हर सब्जेक्ट के, जो भी सब्जेक्ट आपके पेपर दिए हुए हैं, PCM, PCB, जो भी सब्जेक्ट आपके यहाँ पर पेपर दिया हुआ है, ACB, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हर किसी का परसेंटाइल दिया जाएगा, कितने उसमें आपने परसेंटाइल प्राप्त किया है, और उस परसेंटाइल के बेस पर हम लोग, हो सकता है कि कोई यूनिवर्सिटी आपका मार्क्स बता दे, नंबर कितने हुए हैं, कोई यूनिवर्सिटी हो सकता है आपकी रैंक बता दे। लेकिन अब इसके बाद प्रोसेस होता है काउंसलिंग का, तो हम लोग बात करेंगे इसके प्रोसेस आगे जो है, अभी रिजल्ट आने तक, यानी जब तक परसेंटाइल आपका स्कोर कार्ड आ नहीं जाता है तब तक रिज-, तब तक जो है काउंसलिंग या किसी फालतू चीज़ों के बारे में मुझे करना है वीडियो बनाना थोड़ा सा मुश्किल होगा, बाद बाकी लोग बनाते रहेंगे। तो आज के फिलहाल वीडियो यहीं तक रखते हैं, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। पेशेंस रखिए रिजल्ट के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।